नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel guide to investing में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में मार्केट का एनालिसिस करने वाले कुछ बड़े न्यूज़ यहाँ पे मार्केट के रिलेटेड निकल के आए हैं। कुछ न्यूज़ अगर आप देखोगे वो आपको डोमेस्टिक मार्केट से देखने को मिलेगा, कुछ न्यूज़ आपको ऐसा भी देखने को मिलेगा जो कि इंटरनेशनल न्यूज़ है, जो कि इंटरनेशनल मार्केट को इम्पैक्ट करेगा। एंड अगर इंटरनेशनल मार्केट को इम्पैक्ट करेगा तो इनडायरेक्टली हम लोग को उसका जो इम्पैक्ट है इंडियन मार्केट में भी देखने को मिलेगा। कुछ न्यूज़ ऑलरेडी निकल के आ चुका है, कुछ न्यूज़ और भी यहाँ पे आप कह सकते हो नेक्स्ट वीक आते हुए देखने को मिलेगा। एंड नवंबर महीने की 23 तारीख से लेकर नवंबर महीने की 27 तारीख तक ये जो न्यूज़ है वो आने वाला है। न्यूज़ का बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लो आने वाला है एंड उसके ऊपर डिपेंड करके बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी इस वीक हम लोग को देखने को मिलेगा, क्योंकि इस वीक हम लोग को मंथली एक्सपायरी भी देखने को मिलेगा। एंड हर महीने हम लोग को लास्ट थर्सडे के दिन मंथली एक्सपायरी देखने को मिलता है। एंड मंथली एक्सपायरी जिस वीक होता है उस वीक में वॉलेटिलिटी बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है एंड बहुत ही बड़ा जो न्यूज़ फ्लो है वो भी आते हुए देखने को मिलेगा। तो उसी के रिलेटेड आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, मार्केट एनालिसिस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किया, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना एंड उसके साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले अगर आप देखोगे लास्ट डे का chart, last day means Friday का चार्ट अगर आप देखोगे, फ्राइडे या पे नवंबर महीने की 20 तारीख की मैं बात करूँ, फ्राइडे के दिन जो निफ्टी है उसने एक गैप अप ओपनिंग दिया था, उसके बाद निफ्टी गिर गया था, उसके बाद फिर से हम लोग को रैली देखने को मिला था। तो देख सकते हो फ्राइडे के दिन काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल वाला ही ट्रेडिंग देखने को मिला है। निफ्टी कभी ऊपर कभी नीचे, फिर से ऊपर जाके निफ्टी ने क्लोजिंग दिया है। एंड हम लोग को 87 पॉइंट्स के जंप देखने को मिला है, 0.68% बढ़ के 12,859 पॉइंट्स पे निफ्टी ने यहाँ पे क्लोजिंग दिया है। उसके बाद अगर आप पिछले वीक की रिलेटेड बात करोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि जो ओवरऑल जो कैंडल आपको देखने को मिलेगा वो आपको एक बुलिश कैंडल ही दिखाई पड़ेगा। एंड जो रिटर्न आप देख सकते हो पाँच दिनों में लास्ट फाइव डेज में 0.16% का पॉजिटिव रिटर्न निफ्टी ने दिया है। उसके बाद अगर आप देखोगे वन मंथ का चार्ट तो देख सकते हो एक महीने लास्ट यहाँ पे करीब 20 दिन का चार्ट अगर आप देखोगे लास्ट 20 दिन से बहुत ही ज़्यादा तेज़ी निफ्टी में देखने को मिला है। इंडेक्स में इतना ज़्यादा तेज़ी देखने को मिला है, मैं किसी स्टॉक का नहीं बात कर रहा हूँ। और आप देखोगे छः महीने का चार्ट तो 42% का रैली सिर्फ छः महीने के अंदर निफ्टी में देखने को मिला है। एंड उसके बाद अगर आप देखोगे वन ईयर का चार्ट तो एक साल में निफ्टी ने यहाँ पे दिया है साढ़े छः परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न। तो देख सकते हो एक साल में बहुत ही अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाता है। जब मार्च में मार्केट क्रैश हुआ था वहाँ से रिकवरी भी बहुत ही जल्दी जल्दी बहुत ही ज़्यादा देखने को मिला है। पिछला वाला जो हाई है उसको भी निफ्टी ने यहाँ पे तोड़ दिया है एंड साढ़े छः परसेंट का रिटर्न निफ्टी की तरफ से देखने को मिल जाता है। मैक्स का चार्ट अगर आप देखोगे तो मैक्स में निफ्टी ने यहाँ पे दिया वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड परसेंट का रिटर्न। तो ऐसा रिटर्न कोई अच्छे स्टॉक में, बहुत सारे अच्छे स्टॉक में भी आपको नहीं देखने को मिलता है जितना निफ्टी ने यहाँ पे जनरेट करके दिया है। एंड आपको पता है कि निफ्टी जब भी यहाँ पे गिरता है रिकवरी हम लोग को डेफिनेटली देखने को मिलता है। आप देख सकते हो काफ़ी बार बीच में यहाँ पे गिरावट देखने को मिला था, बट रिकवरी निफ्टी में बहुत ही जल्दी देखने को मिलता है। तो अगर आप मार्केट में नए हो, इन्वेस्टमेंट अभी तक स्टार्ट किया नहीं है, तो निफ्टी इंडेक्स के साथ आप स्टार्ट कर सकते हो। रिस्क बहुत ही कम है, रिटर्न आप कह सकते हो नाइन्टी परसेंट गारंटीड है आपको रिटर्न मिलेगा अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड करोगे। उसके बाद न्यूज़ के रिलेटेड हम यहाँ पे बात कर लेते हैं तो जो सबसे पहले फैक्टर्स आप देख सकते हो, जैसे कि F N expiry, F I inflow, vaccine update among top factors that may guide district this week. तो चलिए एक एक करके जो फैक्टर्स है उसको चेकआउट कर लेते हैं। एंड सबसे पहले अगर आप देखोगे अभी बाजार में जो रैली देखने को मिल रहा है उसके पीछे रीज़न क्या है, उसके पीछे मेन तीन ही रीज़न आपको देखने को मिलेगा। एंड सबसे बड़ा एंड जो सबसे पहला रीज़न है वो है एफ आई आई इनफ्लो। जो बाहर के इन्वेस्टर है वो बहुत ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इस टाइम में इंडियन बाजार में कर रहे हैं, इसी के चलते इंडियन बाजार में बहुत ही ज़्यादा रैली देखने को मिल रहा है। जो दूसरा रीज़न है वो है कोविड नाइन्टीन का जो वैक्सीन है उसके रिलेटेड। आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन का जो वैक्सीन है उसके रिलेटेड बहुत सारे अच्छे न्यूज़ निकल के आ रहे हैं। बहुत सारे कंपनीज ने यहाँ पे डेवलप कर लिया है वैक्सीन को। किसी का वैक्सीन अगर आप देखोगे नाइन्टी परसेंट इफेक्टिव है, किसी का वैक्सीन नाइन्टी फाइव परसेंट इफेक्टिव है। तो काफ़ी अच्छा न्यूज़ वैक्सीन के रिलेटेड निकल के आ रहा है। इसी के चलते मार्केट में ओवरऑल जो ग्लोबल मार्केट है वहाँ पॉजिटिवनेस हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो जो दूसरा रीज़न है वो है वैक्सीन के रिलेटेड, जो फर्स्ट रीज़न है वो है एफ आई के रिलेटेड, एंड जो थर्ड रीज़न है वो है बैंकिंग सेक्टर के रिलेटेड। अब अगर आप देखोगे इंडिया में जो फाइनेंशियल सेक्टर है वहाँ पे बहुत अच्छा हम लोग को रिकवरी देखने को मिला है। एंड बैंकिंग सेक्टर ने बहुत दिन तक यहाँ पे अंडर परफॉर्म किया था, बैंक निफ्टी ने काफ़ी दिन तक अंडर परफॉर्म किया था, बट अभी हम लोग को बैंकिंग सेक्टर में काफ़ी अच्छा रैली देखने को मिला। तो बैंकिंग सेक्टर भी आप कह सकते हो निफ्टी को काफ़ी ज़्यादा ऊपर लेके गया है। अभी एक एक करके सारे जो फैक्टर्स है वो हम यहाँ पे चेकआउट कर लेते हैं। सबसे पहला जो फैक्टर है वो है एफ एन ओ एक्सपायरी। जैसे कि मैंने आप लोग को बताया कि नवंबर महीने की छब्बीस तारीख को हम लोग को मंथली एक्सपायरी देखने को मिलेगा। एंड मंथली एक्सपायरी के दिन बहुत ही ज़्यादा वोलाटिलिटी हम लोग को देखने को मिलेगा, क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्ट है उसका एडजस्टमेंट हम लोग को देखने को मिलता है। सभी अपना जो कॉन्ट्रैक्ट है वो यहाँ पे नेक्स्ट महीने लेके जाएंगे, तो इसी के चलते वोलाटिलिटी बहुत ही ज़्यादा होने वाला है। एंड वैसे भी आपको तो पता है कि मार्केट यहाँ पे वोलाटाइल ऑलरेडी है, एंड मंथली एक्सपायरी के दिन, मंथली एक्सपायरी की वीक में और भी ज़्यादा वोलाटिलिटी हम लोग को देखने को मिलेगा। तो नवंबर महीने की छब्बीस तारीख ज़बरदस्त वोलाटिलिटी मिलेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट फैक्टर है वो है F I I inflow and rupee movement. तो अभी अगर आप देखोगे एफ आई ने ज़बरदस्त बाइंग किया है एंड अभी तक नवंबर महीना खत्म हुआ नहीं है, बट अभी तक जो यहाँ पे हम लोग को इनफ्लो देखने को मिला है एफ आई की तरफ से forty four thousand three hundred and seventy eight crore, जो कि एक ह्यूज अमाउंट है एंड ह्यूज अमाउंट हम लोग को देखने को मिला है एफ आई की तरफ से। तो इतना ज़्यादा इनफ्लो अगर आएगा तो मार्केट गिरेगा क्यों? आप बताइए मार्केट क्यों गिरेगा अगर इतना ज़्यादा इनफ्लो आएगा, इतना ज़्यादा अगर आप कह सकते हो लिक्विडिटी मार्केट में आएगा तो मार्केट डेफिनेटली ऊपर जाएगा। एंड वही चीज़ हम लोग को देखने को मिला है। एंड एक बार अगर एफ आई आई यही पैसा निकालना स्टार्ट कर देंगे तो आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा गिरावट हम लोग को आते हुए देखने को मिल सकता है। उसके लिए भी आपको तैयार रहना पड़ेगा। अभी तो मार्केट बुलिश है, अभी तो इन्वेस्टमेंट आ रहा है, जब इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा तब सोचिए क्या होगा, तो उसको भी थोड़ा सोचना पड़ेगा। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे अपडेट में भी, आर्टिकल में भी दिया गया है, any U-turn by overseas investor may put some pressure on the domestic equity market. अगर यू टर्न वो मारते हैं यहाँ पे, यानी कि जो अभी बाय करे अगर यू टर्न मार के सेल करना स्टार्ट कर देते तो आप सोच सकते हो कि मार्केट में कितना अच्छा एक करेक्शन हम लोग को देखने को मिलेगा, जो कि ऑप्शन सेलर्स के लिए, जो पुट बायर्स है उनके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ होगी, क्योंकि जल्दी जल्दी उनका पैसा बन जाएगा, बहुत ही ज़्यादा बन जाएगा। एंड हंड्रेड परसेंट का रिटर्न ऑप्शन मार्केट में बहुत ही कम रिटर्न है, बहुत ज़्यादा रिटर्न इससे कमाया जा सकता है, बट लालच नहीं करना चाहिए, अच्छा रिटर्न कमाएंगे, मार्केट गिरने दो।
उसके बाद जो नेक्स्ट अपडेट है वो है हमारा जो रूपी है, वो अगर आप देखोगे डॉलर के अगेंस्ट में यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड अगर आप देखोगे इलेवन पैसे से फिर से हम लोग को लास्ट डे यहाँ पे जो हमारा रूपी है, इंडियन रूपी है, वो स्ट्रॉन्ग होते हुए देखने को मिला है। अभी अगर आप देखोगे एफ I ने जो इन्वेस्टमेंट यहाँ पे किया है तो डेफिनेटली वो तो डॉलर टर्म में यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, जो करेंसी उनको चेंज करना पड़ेगा, सबसे पहले उनको रूपी खरीदना पड़ेगा। एंड रूपी अगर इतना ज़्यादा खरीदा जाएगा तो डेफिनेटली रूपी का डिमांड यहाँ पे बढ़ जाएगा। रूपी का डिमांड अगर बढ़ेगा तो आप कह सकते हो कि रूपी स्ट्रॉन्ग होगा। एंड रूपी अगर स्ट्रॉन्ग होगा तो डेफिनेटली बहुत ही अच्छी चीज़ है इंडियन मार्केट के लिए। एंड जो यूएस मार्केट के लिए अच्छा नहीं है, बट आप कह सकते हो इंडियन मार्केट के लिए काफ़ी अच्छा है। एंड इसी के चलते क्योंकि if I investment कर रहे हैं, इसी के चलते रूपी आपको स्ट्रॉन्ग होते हुए देखने को मिलेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट अपडेट है वो है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व डाटा। तो हम लोग को नवंबर महीने की सत्ताईस तारीख को जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व डाटा है वो आते हुए देखने को मिलेगा। एंड पिछली बार हम लोग को जो रिजर्व है, फॉरेन रिजर्व है, वहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिला था। तो सत्ताईस तारीख यानी कि आप कह सकते हो मंथली एक्सपायरी की ठीक एक दिन बाद, बट उससे पहले और भी ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखना बाकी है। एंड then जाके सत्ताईस तारीख आएगा, then जाके हम देखेंगे सत्ताईस तारीख को क्या कुछ यहाँ पे निकल के आता है। उसके बाद जो नेक्स्ट अपडेट है वो है ग्लोबल क्यूज़। अगर आप देखोगे इंडियन मार्केट के अलावा ग्लोबल मार्केट से भी बहुत सारे न्यूज़ अभी भी आना बाकी है। एंड वीडियो को पॉज करके एक एक चीज़ आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। एंड हर एक चीज़ यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, नहीं है, बट कुछ चीज़ यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि यहाँ पे कॉर्पोरेट प्रॉफिट से, जॉबलेस क्लेम से, उसके बाद जीडीपी प्राइस इंडेक्स से, तो ऐसे कुछ चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगा। मार्केट सर्विस पीएमआई है, तो ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट डाटा भी हम लोग को आते हुए देखने को मिलेगा। जो डेट है वो भी साइड में यहाँ पे दिया गया है। देन जो नेक्स्ट अपडेट है वो है वैक्सीन होप्स। तो अभी आपको पता है कि सबसे पहले फाइजर ने एक वैक्सीन डेवलप किया था, वो हम लोग को 90 परसेंट इफेक्टिव देखने को मिला था। उसके बाद मॉडर्ना ने यहाँ पे एक वैक्सीन डेवलप किया है जो कि हम लोग को 94.5 परसेंट इफेक्टिव देखने को मिल रहा है। एंड उन्होंने ऑलरेडी जो फेज थ्री ट्रायल्स है उसको कंप्लीट कर लिया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बहुत दूर तक उनका जो वैक्सीन है वो डेवलप हो चुका है। तो अभी देख सकते हो वैक्सीन के रिलेटेड भी बहुत अच्छे न्यूज़ यहाँ पे निकल के आ रहे हैं। बट इसी पॉइंट पर मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा यहाँ पे दिमाग लगा के सोचिएगा कि वैक्सीन तो अभी सब यहाँ पे डेवलप हुआ है, अभी भी मैन्युफैक्चर होने के लिए बहुत ही टाइम लगेगा, दो तीन महीना चार महीना तो ऐसे ही चला जाएगा मैन्युफैक्चर होने के लिए, क्योंकि यहाँ पे एक दो डोजेस से काम नहीं चलेगा, यहाँ पे मिलियंस ऑफ डोजेस आप लोग को लगेगा। एंड मिलियंस ऑफ डोजेस अगर बनाना है, मैन्युफैक्चर करना है, तो आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा टाइम लगने वाला है। अभी तो वैक्सीन सिर्फ डेवलप होना स्टार्ट हुआ है, मैन्युफैक्चर होने के लिए और भी ज़्यादा टाइम लगेगा। एंड उस टाइम के बीच बहुत सारे और भी न्यूज़ निकल के आ सकता है, क्योंकि अगर आप देखोगे कोरोना का जो केसेस है वो अभी कंट्रोल में नहीं है, वो अभी आउट ऑफ द कंट्रोल आप कह सकते हो, क्योंकि अमेरिका में लॉकडाउन नहीं देखने को मिला है। एंड अमेरिका में हर एक दिन जो कोरोना का केसेस है वो आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेगा, तो उसके ऊपर भी नज़र रखना पड़ेगा। अभी तो वैक्सीन डेवलप हुआ है, अभी तक मैन्युफैक्चर हुआ नहीं है, सभी के हाथ में अभी तक आया नहीं है। उसके बाद जो नेक्स्ट अपडेट वो है कोविड केस। अब देख सकते हो इसके रिलेटेड थोड़ी देर पहले ही मैंने आप लोग को ऑलरेडी बता दिया है। एंड क्योंकि अगर आप देखोगे कोविड केस इस टाइम में बढ़ते हुए देखने को मिला तो मार्केट में अनसर्टेनिटी आगे आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा देखने को मिलेगा। लगातार कोविड का जो केसेस है इस टाइम में इंक्रीज होते हुए देखने को मिला है। एंड और एक चीज़ फ्रेंड्स, यूएस में हम लोग को नेक्स्ट स्टिमुलस पैकेज आते हुए देखने को मिलेगा, मिलेगा एंड मिलेगा। बहुत दिनों से हम ऐसा यहाँ पे सुनते आ रहे हैं, बट अभी तक कोई स्टिमुलस पैकेज अनाउंस होते हुए तो नहीं देखने को मिला है। एंड ये भी बहुत ही लेट इस टाइम में हो रहा है। एंड अगर यहाँ पे इन्वेस्टर आप सो, सो, सोच सकते हो, अगर एक बार इन्वेस्टर यहाँ पे हैरान हो जाएंगे, एक बार अगर सेल करना स्टार्ट कर देंगे एंड you stimulus package ना आएगा तो मार्केट का बहुत ही बुरा हाल हो सकता है। उसके बाद है टेक्निकल आउटलुक, तो निफ्टी का टेक्निकल आउटलुक उतना ज़्यादा मैं देखता नहीं है। निफ्टी का जो डिमांड जोन है वही मैं चेकआउट करता हूँ, अदरवाइज टेक्निकल आउटलुक मैं उतना ज़्यादा यहाँ पे चेक करता नहीं हूँ। उसके बाद अगर आप देखोगे लास्ट डेट डाउ जोन्स का चार्ट, तो लास्ट डेट डाउ जोन्स ने यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न देके क्लोजिंग दिया था। आप देख सकते हो 219 पॉइंट्स का गिरावट फ्राइडे के दिन देखने को मिला था। हमारा जो बाजार है वो दोपहर के टाइम पे बंद हो जाता है, रात के टाइम पे डाउ जोन्स ओपन होता है। एंड तब क्लोजिंग जब हुआ तो देख सकते हो 219 पॉइंट गिर के डाउ जोन्स ने यहाँ पे क्लोजिंग दिया है। एंड ऐसा नहीं कि सिर्फ डाउ जोन्स गिरा है, डाउ जोन्स के साथ साथ एस एन पी 500 गिरा है, उसके बाद नैस्डैक भी यहाँ पे हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला है। रीज़न की अगर आप बात करोगे तो देख सकते हो कोविड नाइन्टीन का जो केस है बहुत ही हम लोग को अमेरिका में बहुत ही जल्दी बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। उसके साथ साथ अगर आप देखोगे जो स्टिमुलस स्टॉक है वो हम लोग को स्लो डाउन होते हुए देखने को मिल रहा है। तो ये जो दो रीज़न है इसी के चलते आप कह सकते हो डाउ जोन्स ने नेगेटिव में अपना क्लोजिंग यहाँ पे दिया है, क्योंकि अभी अगर कोरोना का केसेस इतना जल्दी बढ़ेगा एंड स्टिमुलस पैकेज अनाउंस नहीं होगा तो शटडाउन का भी आपको यहाँ पे वैरी देखने को मिलेगा। उसके बाद अगर आप देखोगे यूएस का चार्ट कोविड नाइन्टीन का, तो देख सकते हो अभी भी हम लोग को one lakh seventy one thousand new cases twenty one of November को देखने को मिला है। तो देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा केसेस देखने को मिलता है। इंडिया में अभी तो 71,000 भी नहीं हो रहा है, बट फिर भी यूएस में देख सकते हो वन लाख सेवेंटी वन थाउजेंड, एक लाख ऊपर इंडिया से, तो बहुत ही ज़्यादा केसेस हम लोग को आते हुए देखने को मिला है यूएस में। तो इसको कंट्रोल में लाना बहुत ही जल्दी आप कह सकते हो बहुत ही जल्दी लाना पड़ेगा, अदरवाइज जो यहाँ पे हिसाब किताब है वो हाथ से बाहर चला जाएगा। Then अगर आप देखोगे यहाँ पे निफ्टी का पी, भाई रे भाई यहाँ पे 35 पे चला गया निफ्टी का पी, बहुत ही ऊपर जा चुका है, बहुत ही ओवर वैल्यूड मार्केट इस टाइम में देखने को मिल जाता है। एंड ऐसे टाइम में आपको सिर्फ और सिर्फ अच्छी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करना होता है, ना कि बुरे कंपनीज में। अगर इस टाइम में ओवर बॉट ओवर वैल्यूड जो स्टॉक है वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हो तो लॉस होने का चांसेस थोड़ा ज़्यादा है। अगर आप अच्छे कंपनी में यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हो लॉन्ग टर्म के लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आप अच्छे कंपनी में इस टाइम में इन्वेस्टमेंट करते हो शॉर्ट टर्म के लिए तो थोड़ा प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट हो सकता है। अभी अगर आप देखोगे एक स्टॉक जो मुझे काफ़ी ज़्यादा सस्ता लगता है, रीजनेबल वैल्यूएशन में ट्रेड हो रहा है, वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज। स्टॉक का प्राइस पिछले दिन करीब 3.6% से गिर गया था एंड उन्नीस सौ रुपये पे स्टॉक यहाँ पे मिल रहा है। 2350 का स्टॉक आपको कितना पे मिल रहा है, उन्नीस सौ रुपये पे मिल रहा है, तो काफ़ी नीचे मिल रहा है। तो चाहो तो बाइंग के बारे में सोच सकते हो। अगर किसी अच्छी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना है तो रिलायंस इस टाइम में काफ़ी अच्छा बेटर ऑप्शन निकल के आ रहा है। अदरवाइज दूसरे कंपनी के ऊपर अगर वीडियो चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताना। तो यही कुछ न्यूज़ यहाँ पे निकल के आया था। तो न्यूज़ कैसा लगा, वीडियो कैसा लगा, एनालिसिस कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताना। इन्वेस्टमेंट करने से पहले थोड़ा आप कह सकते हो यहाँ पे जो अपना दिमाग है उसको थोड़ा यूज़ कर लेना, क्योंकि कोविड का केस आपको पता है कि कितना जल्दी बढ़ रहा है। वैक्सीन का होप तो ठीक है, सभी यहाँ पे बुलिश है, बट जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि 5% की तरह सोचना चाहिए आपको, ना कि 95% की तरह। 5% के अंदर आओगे तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट कमाओगे, काफ़ी ज़्यादा मीन्स बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाओगे।
सो I hope video आप लोगों को पसंद आएगा तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। अच्छा लगा तो एक लाइक करना, ऐसे वीडियोस और भी पाने के लिए डेली बेसिस पे चैनल को Subscribe जरूर कर लेना एंड उसके साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में।